हेलो फ्रेंड्स, जैसा कि मैं हमेशा बताता हूँ, इंग्लिश अच्छी तरह से बोलने या लिखने के लिए हमें तरह तरह के शब्द आने चाहिए। और दोस्तों मैं मैंने आपको हमेशा तरह तरह के वर्ड्स की क्लास देने की कोशिश की है, vocabulary की क्लास देने की कोशिश की है। इसी कोशिश में दोस्तों आज हम सीखेंगे पानी से संबंधित शब्द, यानी कि अगर कोई धारा बह रही है उसको क्या कहते हैं, अगर कोई झरना गिर रहा है उसको इंग्लिश में क्या कहते हैं, अगर कोई नदी बह रही है, कोई समुद्र महासागर बह रहा है उसको क्या कहते हैं। तो दोस्तों आइए सीखते हैं कि पानी से जो संबंधित शब्द हैं उनको इंग्लिश में क्या कहते हैं। तो आज का हमारा टॉपिक है WATER RELATED words, अर्थात पानी से संबंधित शब्द। तो दोस्तों एक एक करके इनको सीखते हैं, आपको एंड तक वीडियो देखना चाहिए जिससे कि आप हर शब्द को अच्छी तरह से सीख सकें। तो दोस्तों पहला जो वर्ड है वो है OCEAN. OCEAN का मीनिंग होता है दोस्तों महासागर। अच्छा दोस्तों, इसको कई बार लोग ओसियान या और अलग-अलग तरीकों से इसको बोल लेते हैं, लेकिन इसका जो शुद्ध उच्चारण है वो है OCEAN. श का इस्तेमाल करना है दोस्तों, शंकर में जो श लगता है वो वाला श बोलना है, OCEAN, स नहीं होगा श होगा। OCEAN का मीनिंग है महासागर। उसके बाद दोस्तों sea, sea का मतलब है समुद्र। तो आप कहेंगे महासागर में और समुद्र में क्या अंतर है? तो दोस्तों एक छोटा सा अंतर यह है कि महासागर बड़ा होता है और समुद्र उससे छोटा होता है। समुद्र का साइज छोटा होता है और महासागर काफ़ी बड़ा होता है। जैसे इंडियन OCEAN, हिंद महासागर, वो महासागर है, और रूस के पास, रूस जो देश है उसके पास एक ब्लैक sea है, यानी कि काला समुद्र, ब्लैक sea उसको इंग्लिश में बोलते हैं। तो, तो महासागर में और समुद्र में ये अंतर है, साइज का अंतर है। उसके बाद है दोस्तों river, ये वर्ड हम लोग सभी लोग जानते हैं, river का मतलब होता है नदी। फिर है दोस्तों lake, lake का मतलब है झील। झील बड़ी खूबसूरत होती है और झील जो है वो तालाब से बड़ी होती है साइज में। झील एक बड़ा तालाब ही आप उसको कह सकते हैं। तो झील जो है वो तालाब से साइज में 3 गुना, 4 गुना, 10 गुना बड़े झीलें बड़ी हो सकती हैं। तो lake का मतलब है झील। और उसके बाद दोस्तों pond, pond का मतलब है तालाब। तो तालाब जो है वो आपने देखा ही होगा, गांव वगैरह के इलाके में तालाब बहुत ज़्यादा होते हैं और इसीलिए गांव के इलाके में पानी की कमी कम होती है, क्योंकि उधर तालाब होते हैं जहां पानी इकट्ठा होता रहता है। उसके बाद दोस्तों कनाल, कनाल जो है या कनाल भी बोल सकते हैं, इस ये होती है नहर। अच्छा ये दोस्तों आर्टिफिशियल होती है। नहरें जो है वो प्राकृतिक नहरें बहुत कम है, ज़्यादातर नहरें मैन मेड है, यानी इंसान के द्वारा बनाई गई हैं। तो नहर आदमी इसलिए बनाता है कि उससे सिंचाई वगैरह का काम आदमी कर सके। तो नहर से खेतों में पानी डालना, ये इस मेन काम नहर का यही है। उसके बाद दोस्तों वाटरवे। अच्छा दोस्तों वाटरवे जो है, ये जैसे वे का मीनिंग होता है रास्ता, तो पानी में बना हुआ रास्ता, इसका इसको हिंदी में लिखा है मैंने दोस्तों जल यातायात। इसका मतलब क्या है ये आपको थोड़ा सा समझना चाहिए। जैसे आ, सरकारें क्या करती हैं, जैसे अभी जो सरकार है वो जल यातायात को काफ़ी तेज़ी से आगे बढ़ा रही है। इसमें क्या करते हैं कि जैसे दो नदियों को मिला दिया, दो नदियों की धाराओं को मिला दिया और नदियों के किनारों को थोड़ा सा चौड़ा और कर दिया जाता है, जिससे कि उसमें जहाज़, पानी के जहाज़ चल सकें।
और उन रास्ते से, उन पानी वाले रास्तों से, नदी के रास्ते से, या बड़ी बड़ी नहरें भी हो सकती है। जनरली सारी नहरें इतनी बड़ी नहीं होती कि उनमें से जहाज़ चल सके। तो ये जो जल यातायात है, ये नदियों के रास्ते से, बहुत बड़ी बड़ी नहरों के रास्ते से भी हो सकता है। तो इन नदियों को इसलिए मिलाते हैं या इनको चौड़ा इसलिए करते हैं कि जहाज़ जा सके और उनसे माल की ढुलाई हो सके, सामान पहुंचाया जा सके। तो जैसे सड़क से रोड जो हमारा जो सड़कें होती हैं हमारे यहाँ, तो जैसे ट्रक से माल की ढुलाई होती है और हवा के रास्ते भी होते हैं, जो कार्गो प्लेन्स होते हैं उनमें भी माल जाता है यहाँ से वहाँ, इस देश से उस देश, एक शहर से दूसरे शहर। वैसे ही अब वाटरवेज भी अपने देश में काफ़ी तेज़ी से बन रहे हैं और इससे माल की ढुलाई होगी इन रास्तों से और जो खर्च है सामान का, जो कीमत है वो कम होगी, इससे ऐसी उम्मीद है। तो इसको इसको बनने में बहुत समय लगता है और अभी एक वाटरवे बन के तैयार हुआ है हमारे देश में, वाराणसी में। तो वाटरवे का मतलब है जल यातायात। उसके बाद है दोस्तों ड्रेन। ड्रेन का मतलब होता है दोस्तों नाला। कोई भी जो नाला बह रहा है, चाहे नाला छोटा हो, चाहे छोटी सी नाली हो, चाहे बड़ा हो चाहे छोटा हो, नाले को ड्रेन कहते हैं। ड्रेन से दोस्तों मुझे एक फ्रेज याद आ रहा है, वो आपको ऐसे ही बता देता हूँ। एक फ्रेज है इंग्लिश में, go down the drain. Go down the drain यानी नाले में बह जाना। यानी कि अगर किसी ने काफ़ी मेहनत की लेकिन अगर उसको उस मेहनत का नतीजा कुछ भी नहीं मिला, ज़ीरो मिला, यानी कि मेहनत का फल नहीं मिला, तो हम बोल सकते हैं all his hard work has gone down the drain, उसकी पूरी मेहनत बेकार हो गई है। तो दोस्तों ड्रेन से इस प्रकार का फ्रेज भी एक बना हुआ है। अच्छा दोस्तों, आते हैं दूसरे वर्ड्स पर। अब है दोस्तों हमारे पास वाटरफॉल। वाटरफॉल का मतलब होता है दोस्तों झरना। झरना जो होता है ये प्राकृतिक होता है, नेचुरल होता है और ये ऊंचाई से नीचे गिरना चाहिए, उसको झरना कहेंगे। और दोस्तों दुनिया का जो सबसे बड़ा झरना है वो है नायाग्रा फॉल्स, जो कनाडा में है। अगर आपको कभी भी मौका मिले, अगर आप पहले से देख चुके हैं नायाग्रा फॉल्स तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो कभी मौका मिले तो आपको जा कर के नायाग्रा फॉल्स ज़रूर ही देखना चाहिए। वो काफ़ी सुंदर और मनमोहक स्थान है नायाग्रा फॉल्स कनाडा में। उसके बाद दोस्तों ब्रूक। ब्रूक का मतलब होता है दोस्तों जो पतली सी एक प्राकृतिक धारा, पतली प्राकृतिक धारा। ये ब्रूक जो है दोस्तों ये मैन मेड नहीं होता, ये आदमी के द्वारा नहीं बनाया होता। ये जो प्राकृतिक रूप से जंगल से होकर या पहाड़ों से होकर जो बहती है पतली धारा कोई, उसको ब्रूक कहते हैं। या इसी को आप रिव्यूलेट भी कह सकते हैं। रिव्यूलेट का भी मतलब है पतली प्राकृतिक धारा। रिवर का मतलब है नदी और उसी से बनाई है रिवुलेट। तो रिवुलेट और ब्रूक एक ही चीज़ है। उसके बाद दोस्तों whirlpool. Whirlpool का मतलब है दोस्तों भंवर। जैसे नदियों में कई बार भंवर भंवर होती है, उसमें भंवर जो है अगर कोई भंवर में चला जाए तो भंवर उसको नीचे खींच लेता है पानी के अंदर, और कुछ लोग तो निकल भी नहीं पाते, अंदर ही अंदर नदी पता नहीं उनको कहाँ लेके चली जाती है, और कुछ लोग निकल भी जाते हैं जो भाग्यशाली होते हैं। तो भंवर से बच के रहना चाहिए नदियों में। तो whirlpool का मतलब है भंवर। उसके बाद दोस्तों वेव। वेव का मतलब है लहर। कोई सी भी पानी की जो लहर होती है उसको वेव कहते हैं।
और उसके बाद दोस्तों पूल, पूल है जल संग्रह या तालाब। तालाब को भी पूल कहा जा सकता है, तालाब को POND भी कह सकते हैं आप, यहाँ पर लिखा है मैंने POND. तो पूल भी तालाब जैसा ही होता है, या कहीं पर भी अगर इस तरीके से पानी इकट्ठा किया गया है तो उसको भी आप पूल कह सकते हैं। और उसके बाद है दोस्तों पडल। पडल भी दोस्तों पूल जैसा ही है, लेकिन पूल का आकार बड़ा हो, होता है और पडल का आकार छोटा होता है। पडल क्या है दोस्तों, जैसे आप देखते होंगे कि बारिश जब होती है तो कहीं मैदानों में या सड़क के ऊपर पानी के छोटे छोटे गड्ढे जैसे बन जाते हैं, सड़कें टूटी होती हैं या मैदानों में कहीं पर भी जहाँ थोड़ा सा भी ज़मीन की सतह कम होगी वहाँ पानी का गड्ढा बन जाता है। तो ये जो गड्ढे हैं छोटे छोटे, इन्हीं को पडल कहते हैं। उसके बाद दोस्तों वाटर फ्रंट। वाटर फ्रंट का मतलब है दोस्तों, यहाँ लिखा है मैंने, किनारे के सामने की ज़मीन, यानी जैसे कोई कोई समुद्र है, कोई नदी है, तो कोई नदी है और उसके किनारा, जहाँ उसका किनारा है उसके बाद जितनी भी ज़मीन होती है, कई बार उन ज़मीनों पर शहर बसे होते हैं, गांव बसे होते हैं, मोहल्ले बसे होते हैं, तो वो जो सामने की जो भी ज़मीन है उसी को वाटर फ्रंट कहते हैं। फ्रंट का मतलब है दोस्तों सामने, और पानी के सामने, वाटर फ्रंट पानी के सामने, तो पानी के सामने जो भी ज़मीन का हिस्सा है उसी को वाटर फ्रंट कहा जाता है। तो दोस्तों ये ऐसे वर्ड्स थे जो पानी से जुड़े हुए थे और मैंने सोचा कि मैं आपको आज बता दूं। अच्छा दोस्तों, पानी से जुड़े हुए तो और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसे स्नो है, बर्फ़ है, आइस है, या आपका हेल है, मतलब ओलावृष्टि जो होती है, हेल स्टॉर्म, वो सब चीज़ें भी है, रेन भी है, बारिश भी है, वो भी हम कभी क्लास करेंगे। आज मेरा मकसद था कि जो ज़मीन के ऊपर जो जैसे धारा है या कोई गड्ढा है या महासागर है, इस प्रकार के शब्दों को बताना, इसीलिए मैंने आज आपको इन शब्दों को बताया। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ज़रूर ही इन वर्ड्स को सीख के फ़ायदा होगा। अगर आपको आज की क्लास अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे कि दूसरे लोगों के पास भी ये वीडियोस पहुँचे और वो भी इनसे इंग्लिश सीख सकें। और सब्सक्राइब करने से आपको मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशंस मिलती रहेगी। थैंक यू वेरी मच दोस्तों, आप हमेशा मेरे साथ रहते हैं और मिल करके हम लोग चीज़ें सीखते हैं। अगले वीडियो में हम फिर एक नई चीज़ सीखेंगे। Thank you very much, bye bye.